आनन्द एक बहुत ही साधारन आदमी था, उसका एक अच्छा खासा परिवार और एक नौकरी थी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से वो काफी परेशान रहने लगा था। उसकी परेशानियों की वजह थी उसको आने वाले वीचार, उसे लगता था कि वो दुनिया का सबसे बदनसीब आदमी है, पूरे घर का खर्चा उसे अकेले उठाना पड़ता है, घर में सबकी जिम्मेदारी भी उसी के कंदे पर है, आनन्द की परेशानियां उसके चहरे पर दिखने लगी थी, वो बात-बात पर गुस्सा हो जाता, उसका चिर्चिरापन दिन प्रति दिन बढ़ता ही जा रहा था, एक दिन आनन्द अपने घर में ऐसे ही परेशान सा बैठा हुआ था, तब ही उसका बेटा उसके पास आया और कहने लगा कि पापा मुझे स्कूल से होमवर्क दिया गया है, क्या आप मुझे होमवर्क करने में हेल्प करेंगे? आनन्द अपने बच्चे की पूरी बात सुने बिना ही उसके उपर गुस्सा हो गया और उसे काफी भला बुरा सुना दिया, बच्चा वहां से निराश होकर चला गया, थोड़ी देर बाद आनन परिक्षाओं का धन्यवाद करना चाहूंगा जो पहले मुझे बहुत बुरी लगती थी लेकिन बाद में मुझे समझ आया उसके बाद ही विकेशन आता है मुझे बीमारी में खाई जाने वाली सभी करवी दवायों से नफरत थी लेकिन बाद में मैं समझ पाया कि उन्ही दवाओं की वजह से मैं स्वस्थ हो पाता था और बाकी सभी चीजों का मज़ा ले पाता था सुबह सुबह बचने वाला अलाम मुझे अच्छा नहीं लगता था लेकिन मैं बाद में समझ पाया उसी अलाम की वजह से मुझे सुबह जल्दी उटने की आदत लगी और वही अलाम ही मुझे जिंदा होने का एहसास दिलाता है पहले मुझे मेरे पापा की डाट अच्छी नहीं लगती लेकिन अब मैं समझ पाया हूँ उनकी डाट की वजह से ही मैं सही रास्ते पर बना रहता हूँ और अच्छे भविशे की तरफ आगे बढ़ता हूँ इन सभी चीजों के लिए और खासकर मेरे पापा के लिए मैं भगवान को धन्यवाद देना चाहूँ हूँ क्योंकि मुझे डाटने के लिए मेरे पापा तो है मेरे दोस्त के पास तो पापा ही नहीं है मेरे पापा ही मेरी सारी जरूरते पूरी करते हैं कभी कबार डाते भी है तो मेरे भले के लिए अपने बेटे के विचार उस नोटबुक पर पढ़कर आनन गहरी सोच में पढ़ गया बेटे के लिखे हुए विचार उसके दिमाग में घूमने लगे उसे लगा जैसे वो कई दिनों से किसी गहरी नींग में सो रहा था और यह नोटबुक पढ़ने से उसकी नींग खुल गई हो आनद ने पेल और नोटबुक ली और अपने विचार लिखना शुरू किये आनद ने लिखा कि मुझे अपने घर का सारा खर्च उठाना पड़ता है इसका मतलब है मेरे पास एक बहुत अच्छा घर है और नौकरी भी यह उन लोगों से कहीं बहतर है जिनके पास घर या नौकरी नहीं है सबकी जिम्मेदारी मुझे निभानी पड़ती है इसका मतलब है मेरे पास अपना एक परिवार है मतलब मैं उन सभी लोगों से ज्यादा खुश नसीब हूँ जो अकेले या अनाथ है आनंद ऐसे ही एक के बाद एक अपनी सारी परेशानिया लिखता गया और उन परेशानियों का दूसरा पहलू जो की पूरी तरह पॉजिटिव था ये सब करने के बाद उसका मन और दिमाग बिलकुल हलका हो गया उसे लगा जैसे जिन्हें वो परेशानी समझ रहा था वो कोई परेशानिया थी ही नहीं दोस्तों, हम मेंसे कई लोग अपने जीवन में घटने वाली हर घटना को नकारात्मक प्रिष्टी से देखते हैं और हमेशा दुखी रहते हैं हमें हर समस्या या परेशानी को सकारात्मक प्रिष्टी से देखना चाहिए जिस दिन से हम ऐसा करने लगेंगे उस दिन से हमारी हर समस्या गायब हो जाएगी क्योंकि कोई भी समस्या एक नेगेटिव विचार से ज्यादा कुछ भी नहीं होती है आशा करती हूँ कहानी आपको पसंद आई होगी चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद